प्रेम शुक्ला जी, मैं सिर्फ एक चीज पूछना चाहता हूं,
नहीं दीपक जी, मैंने मैंने ई पी एफ ओ पर जो प्रश्न पूछा, सांख्यिकी विशेषज्ञ यहां वहां सब बोल दिए, सारे झूठों का पुलिंदा परोस दिया, लेकिन सत्य प्रश्न का उत्तर देने में वो असमर्थ रहे।
बताइए अभय दुबे जी।
आप बताइए साहब, ई पी एफ ओ में उन्नीस सौ बावन से दो हज़ार चौदह में किस माह में आपने पचास लाख का भी आंकड़ा क्रॉस किया हो?
दीपक जी, दीपक जी, दीपक जी देखिए, अच्छा मैं मैं बहुत बड़ी बात, अच्छा अच्छा हुआ याद दिलाया।
एक महीना बताइए।
अरे साहब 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 सुन लीजिए प्रेम शुक्ला जी, हम नहीं कह रहे ये ये लेबर मिनिस्ट्री का आपका डेटा है, भारत सरकार की लेबर मिनिस्ट्री जो आपने छुपा दिया था, पहले रिपोर्ट लीक हुई फिर बाद में मजबूरी में जारी करनी।
हाँ साहब बताइए जी। ई पी एफ ओ का आंकड़ा
उसने क्या कहा सुन तो लीजिए, उसने कहा पैंतालीस वर्ष की भीषणतम बेरोजगारी, पैंतालीस वर्ष की भीषणतम बेरोजगारी।
अब ये यहां वहां यहां वहां इनके पास जवाब नहीं है। यहां वहां यहां वहां सब वर्ष बताइए ना, किस वर्ष के किस माह में पचास लाख लोग कांग्रेस के कार्यकाल में ई पी एफ ओ में रजिस्टर हुए?
नहीं नहीं यहां वहां नहीं, मैं प्रामाणिक बात कह रहा हूं। अरे अरे साहब, अरे ई पी एफ ओ में आपका कट तीस लाख सरकारी नौकरी खाली पड़ी, तीस लाख।
एक महीना बताइए। नहीं है। झूठ का पुलिंदा परोसने के अतिरिक्त आदरणीय अभय दुबे की ज्ञान कोश में कुछ उपलब्ध नहीं है।
क्या बात कर रहे हैं आप? गवर्नेंस का क्या मॉडल है आपका?
थोथा चना बाजे घना, थोथा चना बाजे घना,
आपका एन एस एस ओ ने बताया नहीं, आप सुनिए ना, आप जवाब सुनिए। आप मैंने इंक्रोच नहीं किया, आपको सुनना चाहिए दस सेकंड।
थोथा चना बाजे घना।
यही यही एन एस एस ओ ने बताया दीपक जी गंभीरता से कि सत्तर के दशक के बाद,
मैं तो बता रहा हूं साहब, आप, आप मैं मेरे प्रश्न का उत्तर ही नहीं दे रहे हैं। आप यहां वहां ऐसे वैसे कैसे कैसे आप उत्तर दे रहे हैं।
अरे अप्रामाणिक बातें करने के अभ्यस्त हैं आप, मैं तो प्रमाण दे रहा हूं, गूगल करके देख लीजिए, एन एस एस ओ ने डेटा दिया है, सुनिए ना, सुनिए, अगर अरे अरे
ई पी एफ ओ क्या है अब मुझे बताइए ना। ई पी एफ ओ में कोई कोई एम्प्लॉय का कब रजिस्ट्रेशन होगा? जब एम्प्लॉयड होगा। तो आप कितने बड़े झूठे हैं, देश को कैसे बरगलाते हैं कि जिस देश में एक दशमलव तीन नौ करोड़ लोग अगर ऑर्गेनाइज सेक्टर में रजिस्टर होते हैं, अनऑर्गेनाइज सेक्टर में अतिरिक्त लोग, उसका ये आप ही का आंकड़ा बताता है कि दस ही परसेंट लोग अनऑर्गेनाइज सेक्टर में हैं, तो इसका मतलब है कि रोजगार में वृद्धि हुई है।
आप झूठे एक नंबर के, बिल्कुल झूठे, मैं तो अप्रामाणिक बातें ही नहीं करता हूं कभी। अरे साहब बारह करोड़ लोगों के रोजगार छीने आपने, क्या बात कर रहे हैं? साठ लाख एम एस एम ई बंद होने का अर्थ क्या होता है जानते हैं आप?
Rahul Gandhi की जॉर्ज सोरोस के चंदे पर पलने वाली मंडली हर पल बेनकाब हो रही है, हर पल बेनकाब।
अगर दो लोग भी नौकरी में उसमें हो तो एक करोड़ बीस लाख नौकरियां तो ऐसे ही चली गई। अरे जो एग्जिस्टिंग नौकरियां हैं बारह करोड़, वो खत्म कर दिया आपने।
सोरोस के सोरोस के चंदे पर पलने वाले चंदाजीवी, चीन के चंदे पर पलने वाले चंदाजीवी, बोफोर्स से लेकर टू जी तक घोटाला करने वाले भ्रष्टाचार जीवी, डॉक्टर जाकिर नाइक से जो है चंदा लेने वाले जिहाद जीवी, इन जिहाद जीवियों की अत्यंत दुर्दशा है, अत्यंत दुर्दशा है।
एन एस एस ओ की रिपोर्ट है कि जो रूरल कंजम्पशन है वो पांच सौ अस्सी रुपए पर रह गया। सत्तर के दशक के बाद ऐसा हुआ पहली बार कि ग्रामीण भारत के खाने, अरे ओ भैया अपने दामन की सियाही तो मिटा लो पहले। तालिब हुसैन कौन था आतंकवादी जो भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता था?
मेरे प्रश्न का उत्तर दे पाने में आप असमर्थ रहे क्योंकि आपका झूठ बेनकाब हुआ, इसलिए यहां वहां ऐसे वैसे कैसे कैसे जैसे तैसे कैसे बचा लें अपने त्वचा को, बचा लीजिए
सैफुल्ला फारूक आतंकवादी को टिकट दिया आपने घोषित कश्मीर में। रियाज अटारी कौन था जिसने राजस्थान में कन्हैया को लाल जी की हत्या की? आप बताइए, आतंकवादियों को टिकट दिए
लीजिए। अब यहां वहां भागने लगे।
ना
सैफुल्ला फारूक को कश्मीर में
अभी चीन
ना एक एक
और यहाँ
पे पंडित जवाहरलाल
मिनट, अभय जी, अभय जी,
आप बता रहे
नेहरू की
अभय जी,
यहां वहां नहीं, आप
कदरता से
आप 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 सांख्यिकी
भाग आप
अड़तीस हजार किलोमीटर गए, जरा माफी मांगिए।
के मामले में बड़े स्ट्रांग है।
फिर यूनाइटेड नेशंस में आप उसी की चमचई कर रहे हैं, माफी मांगिए।
प्रेम शुक्ला जी ने पॉइंट रखा, प्रेम शुक्ला जी रुक जाए ना, मैं आप ही का सवाल ले जा रहा हूं वहां पे।
डोकलाम युद्ध के समय आपकी दुर्दशा क्या हुई सबने देखा।
अब दीपक जी,
मुझे बताइए ना, ई पी एफ ओ का उन्होंने एक आंकड़ा रखा है, employee provident fund office, E P F O का मतलब मैं बता दूं,
डोकलाम में जब हमारी सेनाएं सामने खड़ी हुई, Rahul Gandhi चोरी चोरी चुपके चुपके चीन के चंदाजीवी होने के नाते शरणागत हो गए।
आप बताइए ना इसकी क्या ई पी एफ ओ के बारे में क्या आप बोलिए।
अरे दीपक जी
ई पी एफ ओ का ये आंकड़ा गलत है जो प्रेम शुक्ला जी दे रहे हैं, ये बोल दीजिए।
नहीं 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 मैं मैं आपको बताता हूं, नहीं नहीं टेक्निकल एस्पेक्ट समझ लीजिए उसका। साठ लाख एम एस एम ई अगर नोटबंदी में बंद हुए तो उसका अर्थ है दो दो सुनिए ना, अबे आपको, अरे इस आंकड़े का कोई आधार नहीं, मैं वही बताना चाह रहा हूं आपको।
अरे सर टेक्निकल कोई नहीं समझ रहा है यहां, ये बताइए कि इस आंकड़े का क्या जवाब है।
आप ये बताइए कि जब आपके साठ लाख एम एस एम ई परमानेंट बंद हो गए, दो या तीन लोग भी अगर उसमें काम करते तो आपके पौने दो करोड़।
लीजिए, प्रोविडेंट फंड के आंकड़े का आधार नहीं है, ऑक्सफैम के आंकड़े का आधार है।
अरे साहब प्रेम शुक्ला जी, प्रे, प्रेम शुक्ला जी वो फ्लक्चुएटिंग डेटा देखिए, समझिए आप।
गजब है, गजब गजब थेथरई कहते हैं इसको अभय जी, अवधि भाषा में इसको थेथरई कहते हैं।
ई पी अरे प्रेम शुक्ला जी ई पी एफ ओ का डेटा से क्या सिद्ध करना चाहते हैं?
प्रभु रामचंद्र जी की भूमि अयोध्या की भाषा में इसको थेथरई कहते हैं।
आपने कहा था दो करोड़, आप माफी मांगे कि दो करोड़ रोजगार हर साल देने के वादा किया था, अट्ठारह करोड़ रोजगार हो जाते, बारह करोड़ रोजगार छीन लिया और ई पी एफ ओ के डेटा की बात कर रहे हैं,
लीजिए दिए, अब आप हमने क्या बात कर रहे हैं आप, हमने दिया है,
अच्छा, ई पी एफ ओ,
क्या बात करते हैं
निश्चित
ई पी एफ ओ,
आप?
दिया है।
ई पी एफ ओ, चलिए दोनों आप अपने अपने तर्क और सोच लीजिए, मैं बाकी पैनलिस्ट के भी पास चला जाता हूं और मैं शुरुआत यहां पर नवल किशोर जी के साथ करता हूं।
ऑर्गेनाइज अनऑर्गेनाइज सेक्टर दोनों हमने कहा।
नवल किशोर जी, मुझे बताइए, आज आपने एक तस्वीर डाली, मैं चाहता हूं ट्विटर पे वो तस्वीर डाली जाए फिर से जो मैंने दोपहर में एक बार दिखाई थी, अमरीश पुरी और उसके हाथ में एक सेंगोल की तरह एक दंड है और किसी फिल्म का है, अमरीश पुरी एक, एक घोषित खलनायक है। आप उसमें पूछ रहे हैं अभिनेता कौन है पहचानिए और ये फिल्म कौन है ये भी पहचानिए, तो क्या कहना चाह रहे हैं कि विलन है प्रधानमंत्री मोदी जी?
देखिए दीपक चौरसिया जी, अगर अगर आप समझना चाहें कि मोदी सरकार ने पिछले नौ सालों में क्या हुआ किया है तो आप समझ सकते हैं। अगर नहीं समझना चाहें तो आपको बताना पड़ेगा कि जिस तरह का कार्य वो करते रहे हैं या जिस तरह से भाजपा प्रोपेगेंडा करती रही है, वो प्रोपेगेंडा तो घातक है। जो जहां पर संसदीय प्रणाली में संसद सर्वोपरि है, यहाँ पर एक व्यक्ति और एक दल कसम खा लिया है कि वही सर्वोपरि है, एक व्यक्ति ही सर्वोपरि है, सब सत्ता सत्ताधारी है। लोग जब संसद का संसद का आप उद्घाटन करते हैं या इनॉग्रेशन करते हैं तो वहां पे जो संसद का सर्वोच्च पद है उसका अनादर करते हैं, अपमान करते हैं। जब जिस दिन शिलान्यास किया था उस दिन भी किया, जिस दिन उद्घाटन किया उस दिन भी किया। एक व्यक्ति कितना भूखा है इस तरह के लोकप्रियता के लिए जो वो डिजर्व नहीं करता है। लोकतंत्र की रोज उस लोकतंत्र की हत्या होती है जिस लोकतंत्र की वाहवाही किया जाता है भारतीय परिप्रेक्ष्य में, जहां विपक्षी दल बीस से ज्यादा विपक्षी दल उसमें शामिल नहीं हुए, साठ परसेंट से ज्यादा जिसको रिप्रेजेंट करते हैं उसमें शामिल नहीं हुए। वो क्या दर्शाता है? वो यही दर्शाता है कि इनको लोकतंत्र में थोड़ा सा भी भरोसा नहीं है। ये प्रोपेगेंडा और झूठ और भ्रम फैलाने में माहिर है। जहां तक आप
अच्छा, मुझे एक बार बताइए, साठ परसेंट है विपक्षी दल संसद के अंदर, साठ परसेंट, ये कैलकुलेशन कैसे किया आपने, बताइए ना जरा।
नहीं नहीं आप आप नहीं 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 आप सबका नहीं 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 आप जब जब आप वोट परसेंटेज सबका काउंट करेंगे, कर लीजिए कितना पड़ेगा।
साठ परसेंट कैसे है लोकसभा और राज्यसभा में विपक्षी दल, बताइए।
बीस विपक्षी दल कम तो नहीं होता है ना, बीस परसेंट तो कांग्रेस के पास ही है वोट, और बीस बीस जो मुख्य जो विपक्षी दल है अगर वो उस प्रोसेस में उस उस इवेंट में नहीं पार्टिसिपेट करता है, इससे क्या संकेत मिलता है?
नहीं नहीं, तो आपको नहीं बुलाया, आपको नहीं बुलाया कार्यक्रम में?
इससे ये संकेत तो मिलता है ना। नहीं नहीं हमने नहीं बाय अरे बायकॉट करने का मतलब आपको कौन समझाएगा?
बुलाया था, नहीं बुलाया था? ठीक
बायकॉट करने का मतलब अगर आप नहीं समझ पाते हैं, बहिष्कार का मतलब नहीं समझते हैं, जिसका उपयोग देश की स्वतंत्रता प्राप्ति में इतना महत्वपूर्ण था, गांधीयन मेथड ऑफ प्रोटेस्ट है, तो फिर आपसे क्या बात करना उस इशू पे।
ठीक ठीक है,
सिर्फ आपको यह बताना चाहेंगे कि यह सरकार लगातार जन सरोकार के मुद्दों को हटाकर केवल उन मुद्दों के आधार पे जन, जन जनता को
देखिए वो तस्वीर आ गई है। तो आप ये कह रहे हैं कि मोदी जी अमरीश पुरी की तरह काम कर रहे हैं, ये कह रहे हैं?
नहीं, ये आ, आपको कैसे रीड करना है, कैसे समझना है, वो आप समझिए। हम सिर्फ ये करना चाहते हैं।
सर मेरे को समझा दीजिए ना सर, मैं नादान बच्चा हूं, मुझे समझ नहीं आता, मुझे समझा दीजिए है क्या मामला, ये अमरीश पुरी और किसका नाम और क्या क्या पूछ रही है आर जे डी।
नहीं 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 ना, आ, आप आप कितने नादान नहीं नहीं आ, आप कितने नादान हैं वो भाजपा भी जानती है और आर जे डी भी जानती है। इस बात पर चर्चा होनी वो नहीं होनी चाहिए। इस बात पर चर्चा होनी चाहिए कि जो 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 व्यक्ति और जो दल लगातार झूठ बोलता है, लोगों को बरगलाता है, उसको क्या कहना चाहिए, किस शब्द से प्रयोग करना चाहिए।
ठीक है शिवम, ठीक है, लगातार झूठ बोलती है BJP, बताइए शिवम त्यागी, जवाब दीजिए।
हाँ, लगा लगातार
लगातार पक बड़का, मेरे को लालू जी कई बार ये सब बात बोलते रहे, बड़का झूठी पार्टी।
बड़का देखिए, BJP लगातार झूठ बोलती रहती है, ऐसा कहना है इनका। और कांग्रेस का कहना है कि जन सरोकार के मुद्दे नहीं है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार में नौ साल में कुछ काम हुआ नहीं है, देश असुरक्षित है, अंदर बाहर हर तरीके से असुरक्षा का असुरक्षा की भावना है। तो चलिए वहीं से शुरू करते हैं। अभय दुबे जी, आपके लिए ये मतलब आज की शाम मोदी जी के नाम। आप देखिए ना, दो हज़ार पांच में सेंट्रल पार्क में आतंकी हमला, दो हज़ार छह में मुंबई आतंकी हनुमान मंदिर ब्लास्ट वाराणसी, दो हज़ार आठ में अहमदाबाद ब्लास्ट, दो हज़ार आठ में फिर छब्बीस ग्यारह, दो हज़ार आठ में पुणे में हमला, दो हज़ार दस में दोबारा वाराणसी में हमला, दो हज़ार ग्यारह में फिर से आतंकी हमला, दो हज़ार तेरह में हैदराबाद हमला, दो हज़ार चौदह के बाद बताइए जरा कुछ याद आता हो तो आपको। अब बाहरी सुरक्षा पर भी आता हूं। जब इस देश में हमला हुआ तो पलट के सर्जिकल स्ट्राइक की गई, जब इस देश में फिर से हमला हुआ तो पलट के एयर स्ट्राइक की गई। बताइए अपना कोई इतिहास अब छोड़ दीजिए, अब थोड़ा जन सरोकार के मुद्दे पर आते हैं। पिछले बासठ सालों में, तिरसठ सालों में आपने इस देश में चौहत्तर एयरपोर्ट बनाए, जो कि ज्योतिरादित्य सिंधिया जी बता चुके हैं। भारतीय जनता पार्टी के नौ साल में, मोदी जी के नौ साल में उतने ही चौहत्तर फिर से ऐड कर दिए। इतने शानदार जन सरोकार के मुद्दे चला रहे थे और इकोनॉमी अगर इतनी ही वीकर है तो ये पैसा कहां से आ रहा है? कांग्रेस ऑफिस से तो नहीं आ रहा। फिर उसके बाद आगे आ जाइए, अब इंपॉर्टेंट है, इस पर आते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर पर।
इस देश में एक लाख चवालीस हजार पांच सौ तीस किलोमीटर रोड बनी है जब से कांग्रेस सरकार उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद ये देश आजाद हुआ, और पिछले नौ साल में अप्रोक्सीमेटली पचास हजार किलोमीटर नेशनल हाईवेज बन चुके हैं। सी जी आर ओ की रिपोर्ट के हिसाब से सत्रह परसेंट ज्यादा। अगर भारतीय जनता पार्टी जन सरोकार के मुद्दों के काम नहीं कर रही है तो ये सड़कें कहां से बन रही हैं?
ठीक है।
ऊपर से तो भगवान लेआउट नहीं कर रहा सर, बहुत लंबी लिस्ट है, आपको सुनना पड़ेगा।
Zee News.